हेलो फ्रेंड्स, MAMTA KI RASOI में आपका स्वागत है। आज मैं आप लोग के पास Sprout moong की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। Sprout moong बहुत ही हेल्दी होती है और इसमें प्रोटीन भरपूर मात्रा में पाया जाता है। तो चलिए इसे हम बनाना शुरू करते हैं। तो उसके लिए हमने यहाँ पे पहले मूंग को, हरे मूंग को लेकर के और पाँच छः घंटे में पानी में भिगो दी थी और भिगोने के बाद फिर मैं धो करके और चार पाँच घंटे के लिए ढक दी थी और ढकने के बाद ये इसमें स्प्राउट हो गया, अच्छी तरह से अंकुरित हो गया। उसके बाद फिर मैं इधर धो करके और रख ली हूँ। फिर इधर कढ़ाई हम चढ़ाते हैं और कढ़ाई में हमने एक बड़े चम्मच तेल डाल करके और उसमें हम एक चम्मच, छोटी चम्मच जीरा डाल दिए हैं और इधर जीरा हमारी चटक रही है। फिर हम इधर एक बड़े प्याज काट लेते हैं। तो हमने यहाँ पे एक बड़े बारीक प्याज को काट लिए हैं। उसके बाद प्याज को हम इसमें डाल देते हैं। तो हमने यहाँ एक बारीक प्याज कटा हुआ काट इसमें डाल दिए हैं और डालने के बाद इसको हम एक मिनट के लिए प्याज को भून लेते हैं। तो हमें एक मिनट इस तरह से चलाते हुए प्याज को भूनना है। उसके बाद हम यहाँ पे डाल देंगे लहसुन। तो हमने यहाँ पर पाँच छः कली लहसुन को बारीक काट करके इसमें डाल दिए हैं। तो हमने यहाँ पे लहसुन को भी डालने दिए। उसके बाद हमें यहाँ पे दो तीन हरी मिर्च बारीक काट के टेस्ट के अनुसार डाल दिए हैं। आप जितना तीखा खाते हो उस अनुसार से मिर्ची को डालिए। तो हमने यहाँ पे दो तीन मिर्ची को डाले हैं। उसके बाद हमने मिर्ची को डालते हुए उसके बाद एक मिनट इसको मैं भून लेती हूँ। उसके बाद यहाँ पे हम डाल देंगे नमक। तो हमने यहाँ पे टेस्ट के अनुसार इसमें नमक डाल दिए हैं। उसके बाद इसमें मैं डाल देती हूँ हल्दी पाउडर। तो हमने आधा छोटी चम्मच इसमें हल्दी पाउडर डाल दिए हैं। हल्दी पाउडर डालने के बाद मैं इसमें डाल देती हूँ ये अमचूर पाउडर। तो हमने आधा छोटी चम्मच अमचूर पाउडर को भी डाल दिया है। उसके बाद मैं इसको चला लेती हूँ और मिक्स करके मैं मसाला के साथ इसको भून लेती हूँ दो मिनट। तो देखिए हमारी मसाला भी भुन गई है। अब इसमें हम डाल देते हैं मूंग को। तो मूंग को हमने इसमें डाल दिया है और मूंग को डाल करके इसमें मैं चला लेती हूँ और चलाते हुए मूंग को हमें दो तीन मिनट के लिए मूंग को भूनना है। तो हमने मूंग को इसमें डाल करके मसालों के साथ इसमें भून लिए हैं दो तीन मिनट के लिए। और मूंग भूनने के बाद अब मैं इसको मसाले के साथ भून ली हूँ। अब मैं इसको ढक देती हूँ। तो हमने यहाँ पे एक ढक्कन से इसको ढक दिए हैं। तो हमने यहाँ पर ढक्कन से दो तीन मिनट के लिए ढक दिए हैं और ढकने के बाद फिर हम इसको देख लेते हैं। तो हमने ढक्कन हटा लिया है तीन मिनट के बाद। उसके बाद देख लेते हैं कि ये हमारी मूंग अच्छी तरह से पक गई है ढकने के बाद।
अब हम इसमें थोड़ा सा डाल देते हैं गरम मसाला। तो हमने यहाँ पर आधा छोटे चम्मच गरम मसाला को डाल दिए हैं। और गरम मसाला डाल करके इसमें हमें मिक्स कर लेना है। तो हमने यहाँ पे गरम मसाला को मिक्स कर दिया है। अब हम यहाँ पे डाल देते हैं धनिया पत्ती। तो हमने यहाँ पे हरी धनिया पत्ती बारीक काट करके और ऊपर से मैं इसमें मिक्स कर दी हूँ। उसके बाद हमने यहाँ पे गैस को बंद कर दिया है। उसके बाद हम हरी moong masala बनके तैयार हो गई है। अब हम इसको प्लेट में निकाल लेते हैं। तो हमने यहाँ पे moong masala बना करके निकाल लिया है। अगर ये हमारा स्प्राउट moong masala बनाने का तरीका आपको पसंद आया हो, मेरे चैनल को SUBSCRIBE कीजिए, LIKE कीजिए, कमेंट कीजिए। तब तक के लिए बाय फ्रेंड्स।